Sewa Research Foundation में आप लोगों का स्वागत है। आज हम कुछ एक ऐसी मेडिसिन की चर्चा करने जा रहे हैं जो रिसेंटली कई सारे आर्टिकल्स में इस मेडिसिन का चर्चा बहुत ही तेज़ी से हो रही है और मैं समझता हूँ इस मेडिसिन को अगर होम्योपैथी में आम मार्केट में अगर अवेलेबल की जाए भारत में खास करके, तो कितने की लाइफ स्टाइल को सुधारा जा सकता है और कितने लीवर के डिजीज़ेस और आने वाले उससे बहुत सी चीज़ों से इसको छुटकारा पाया जा सकता है। और मैं समझता हूँ कि आने वाले इस मेडिसिन का चर्चा बहुत ही आम होने वाली है। मैं बात कर रहा हूँ Fagonia creatica, और Fagonia arabica भी आती है एक, और Fagonia creatica भी, लेकिन मैं जो बात कर रहा हूँ medicine Fagonia creatica, और दूसरे नामों में अगर देखें तो इसको धमासा के नाम से जाना जाता है। ये आयुर्वेद में अवेलेबल है ऑलरेडी, लेकिन होम्योपैथी में इंडिया में मेडिसिन अब तक नहीं बनी है। मैंने पिछले वीडियो में बताया था बर्जीनिया सिलिकाटा के बारे में, इसमें चर्चा किया था कि मैंने इस मेडिसिन को एक कंपनी का ऑर्डर दिया था, उसने बनाया है। और मैं समझ इस मेडिसिन का कुछ आज जो उसको फाइटोकेमिकल्स है, उसके जो कंपोनेंट्स हैं, उसमें जो Alkaloids पाए जाते हैं, आज मैं उसी चीज़ पे चर्चा करूंगा और ये कितनी इम्पोर्टेंट होने वाली है। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं आप, क्योंकि आप लोग वीडियो देखते हैं फिर चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर, कर लीजिए। और मैं आज उस केमिकल कंपाउंड्स का बात करूंगा जो इस मेडिसिन में पाई जाती है। यही वजह है कि आयुर्वेद में कुछ कुछ ऐसे मेडिसिनें हैं जो हम लोगों को दिखता नहीं है, लेकिन बहुत ही इफेक्टिवली काम करता है। तो सेम उसी तरह से मैं उस मेडिसिन का जो फार्माकोलॉजिकल है, जो उसमें कंपाउंड पाए जाते हैं, ठीक है, मैं आज उस चीज़ का चर्चा करूंगा तीन चार पहलुओं में। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, आप अंत तक देखें ताकि आपको समझ में आएगा। और इसके बाद इस मेडिसिन को अगर आपको कोई कंपनी आम बनाती है आने वाले एक दो सालों में, तो आप इस मेडिसिन को यूज कर सकते हैं और बहुत ही अलग-अलग बीमारियों से आप बच सकते हैं। क्योंकि इसमें एक खासियत यह है कि आप इनको इन्फ्लामेटरी, इसमें हार्ट, इसमें लीवर, ठीक है, मैं समझता हूँ कि आने वाले दिनों में ये मेडिसिन आपका Thalassemia की भी सबसे बड़ी मेडिसिन हो सकती है। तो आज उसी चीज़ केमिकल कंपाउंड्स के बारे में चर्चा करेंगे। इस Fagonia creatica में सबसे जो केमिकल कंपाउंड्स पाए जाते हैं, इनके जो कंपोनेंट्स हैं, उसमें Lysine पाई जाती है, उसमें Glycine पाई जाती है, उसमें Leucine पाया जाता है, Alkaloids है, पारालिन है और Terpenoid groups पाए जाते हैं और आपका Isoleucine भी पाया जाता है। अब हम समझेंगे कि Lysine का काम क्या होता है। अब देखिए, ये मेडिसिन एक्चुअली धमासा के नाम से आता है, मार्केट में अवेलेबल धमासा है, लेकिन इसका इंग्लिश नाम Fagonia creatica है, साइंटिफिक नाम भी यही है। तो इसमें Lysine का, Lysine इसमें पाया जाता है और Lysine का काम क्या होता है हमारे बॉडी में कि हम लोग जो भी कैल्शियम को खाते हैं, ठीक है, जो भी कैल्शियम का सोर्स को खाते हैं या बेश बहुत ज़्यादा मात्रा में अगर हम कैल्शियम को ले लेते हैं तो ये क्या करता है, कैल्शियम को ऑब्जर्व कर देता है Lysine, और ऑब्जर्व करके हमारे बॉडी को एक्सपोर्ट करता है। कहाँ पर एक्सपोर्ट करता है? स्किन में, बोन्स में और आपका कनेक्टिव टिश्यू में, उसके बाद टेंडॉन्स में, कटलेक्स में, है ना। तो इन सारे चीज़ों में जब वो कहाँ किसकी ज़रूरत है और कहाँ पे किसको कितना भेजना है, ये काम है Lysine का कि कैल्शियम को रोफ हम लोग तो ऐसे लिए लीवर में डाइजेस्ट हुआ, उसके बाद काम होता है Lysine का वहाँ पे कि वो केमिकल वो कैल्शियम को अलग कर लेता है। दूसरा इसमें देखें Glycine. अब Glycine का काम क्या है, तो Glycine का काम क्या होता है कि ये एक ब्लॉक बनाता है बॉडी के अंदर में, जहाँ पे प्रोटीन को डिपॉजिट किया जाता है। अब ये क्या करता है, दूसरा इसका काम क्या है कि ये केमिकल को ट्रांसमिट करता है ब्रेन तक। जो chemical compound होते हैं, जो सिग्नल्स होते हैं केमिकल, ये ब्रेन तक उसको ट्रांसमिट करता है। और ट्रांसमिट करने के बाद यही वजह है कि जो साइनोस्फीमेरिया जो बीमारी होता है, जो मेंटल डिसऑर्डर होता है, ये Glycine की कमी के वजह से होता है, या फिर उनका वहाँ तक ट्रांसमीटर सही से नहीं पहुँच पाता है, ट्रांसमिट नहीं होता है, इसकी कमी से हो सकता है। दूसरा यही वजह है कि इसका मेमोरी बूस्ट होता है और इम्प्रूव करता है आपका मेमोरी फंक्शन को, आपका प्रोटीन बिल्ड उसका वहाँ पे जो ब्लॉक होता है। अगर देखें तीसरा, इसमें तीसरा कंपाउंड पाया जाता है Lysine. अब लियोसिन क्या है? अब लियोसिन होता है कि ये जैसे जो स्केटल मसल्स होता है, जो स्केटल मसल्स होता है, जो चाहे वो बॉडी का कोई भी मसल्स हो, अगर मसल्स में जो तीन तरह का जो इम्यूनो एसिड होता है, ये तीनों इम्यूनो एसिड, ये तीनों तरह के इम्यूनो एसिड में से एक है। अब इन इम्यूनो एसिड का काम क्या है कि जो स्केल, जो अब इसका जो खास के Leucine का काम होता है, ये तीन प्रकार का हमने बताया ना कि ये तीन प्रकार का जो मेडिसिन होता है, आपका सॉरी एमिनो एसिड जो होता है, ये तीनों में से एक है। और ये एमिनो एसिड का काम क्या होता है कि मसल्स को हेवी बनाना। यही वजह है कि जो बॉडी बिल्डिंग करते हैं, जो एक्सरसाइज करते हैं, वो एक्स्ट्रा सप्लीमेंट के तौर पर आपको एमिनो एसिड लेते हैं, वो इसके मसल्स को बनाते हैं किसी भी चीज़ को। लेकिन ये जो है Leucine जो है, Leucine का काम है कि जो मसल्स, जो स्केलेटन जो ये है आपका बोन्स है, उनमें जो मसल्स है उनको बूस्ट करना, उनको जो है स्ट्रेंथ देना, उसको एनर्जी देना ताकि आप एक्सरसाइज करते हैं, ये उनका काम है। दूसरा, अब इनको देखें तो Alkaloids पाया जाता है। अब Alkaloids क्या है कि हम लोग पहले से ही जानते हैं कि इस चीज़ का कभी भी वीडियो भी देखें आप लोग, पढ़े भी होंगे आप कि Alkaloids, एल्कलाइड बहुत बहुत हल्ला होता है, वीडियो भी उसका अलग-अलग आपको यूट्यूब में मिल जाएगा। तो अब ये अल्कलाइड क्या होता है? एल्कलाइड का मतलब होता है कि ऐसी केमिकल, ऐसे केमिकल ग्रुप्स होते हैं या ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जो एंटी इन्फ्लामेटरी होता है, और जो एंटी इन्फ्लामेटरी होगा वो एंटी कैंसर भी होगा, ठीक है, और वो एंटी आपको हर तरह का एंटी, एंटी ट्यूमर भी होगा, इस तरह का चीज़ होगा जो Alkaloids होते हैं। और वो हेल्थ के लिए इतना इम्पोर्टेंट है कि जो, जो सेल्स मर जाते हैं, जो टिश्यू मर जाते हैं, उसको डिजनरेट करता है ये Alkaloids, और से बीमारी से आपको बचाता है, आपका इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। दूसरी इसमें चीज़ें और देखें तो पारालिन नामी पाया जाता है। अब पारालाइन क्या है? पारालिन एक तरह का ये भी एक फैट्स होता है। अब आप देखे होंगे कि कभी-कभी कुछ डॉक्टर हैं या फिर कुछ-कुछ ऐसे चॉकलेट्स हैं जो पारालिन से बने होते हैं और वो इम्पोर्टेंट करता है आपका बॉडी में और वो हेल्थ के लिए बेनिफिट भी होता है। तो पारालिन एक तरह का फैट होता है और ये फैट क्या है? अनसेचुरेटेड फैट है। अनसेचुरेटेड फैट किसको कहते हैं कि कुछ ऐसे फैट्स होते हैं जो हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अनसेचुरेटेड फैट जैसे हार्ट के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। आप अनसेचुरेटेड फैट को अगर लें, जैसे नट्स, नट्स का फैट है तो ये अनसेचुरेटेड होता है। तो अनसेचुरेटेड है पारालिन, तो ये आपको क्या करेगा, आपका हार्ट को, हार्ट के लिए बहुत अच्छा है ये फैट। यही वजह है कि ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है और ये आप उसको एंटी इन्फ्लामेटरी के तौर पे भी देख सकते हैं। और अगर इन्फ्लामेशन हो गया है तो इन्फ्लामेशन को ये कम करने का काम करता है ये पारालिन जो फैट है। अब देखें इसमें, इसमें देखें तो Terpenoid groups पाया जाता है। ये बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट है। Terpenoid group इस मेडिसिन का ही सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट अगर देखें पूरे मेडिसिन में तो ये Terpenoid ग्रुप्स जो होता है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट ग्रुप होता है। अब इस ग्रुप में होता क्या है कि एक ऐसी कंपाउंड की ग्रुप है, ऐसी केमिकल है कि अगर आप देखें तो इस ग्रुप अगर बॉडी में अगर इसकी कमी हो इस कंपाउंड की, तो आपका हेमोग्लोबिन लो होते चला जाएगा, क्योंकि ये oxygen carrier का काम करता है। ठीक है, तो ये जो टेरपोनॉइड ग्रुप्स है ये सबसे बड़ी chemical compound है और ये नेचुरली होता है। नेचुरली chemical compound ये पाया जाता है जो oxygen carrier के तौर पे होता है, और ये oxygen carrier होता है। उसके बाद जब oxygen carrier होता है, जहाँ पे ऑक्सीजन आपको हर Cell tak oxygen पहुँचाता है। अब याद रखिए, जिस चीज़ में ऑक्सीजन नहीं होगा वो सेल्स आपका मर जाएगा। तो आप कह सकते हैं कि अगर ऑक्सीजन हर एक सेल तक लेके जाता है तो इससे आप समझ सकते हैं कि आपके आने वाले बॉडी में कहीं पर भी कुछ भी नहीं हो सकता है, ना इन्फ्लेमेशन हो सकता है, ना कैंसर बन सकता है, ना ट्यूमर बन सकता है। इस तरह की समस्या से आप दूर हो सकते हैं। अब इसमें अगर एक चीज़ देखें तो आइस Isoleucine, ये भी एक बहुत बड़ा चीज़ है Isoleucine, और ये सबसे बड़ा चीज़ है हेमोग्लोबिन को बढ़ाने के लिए, क्योंकि ये रेड ब्लड सेल को oxygen carrier की पिगमेंटेशन माना जाता है। तो मैं समझता हूँ कि जब अगर इसमें Isoleucine पाया जाता है, और बहुत ही रेयर केस में अगर देखें होम्योपैथी के मेडिसिनों में Isoleucine केमिकल बहुत ही कम पाया जाता है, सिर्फ दो चार मेडिसिन में, जैसे लिसिथिनम एक मेडिसिन में थोड़ा बहुत मात्रा में मिलता है। मैं समझता हूँ कि ये पहली एक ऐसी मेडिसिन है जिस होम्योपैथी में खास के अगर देखें तो इसमें Isoleucine पाया जाता है। तो Isoleucine पाया जाता है तो मैं समझता हूँ कि ये Thalassemia की भी सबसे बड़ी दवाई हो सकती है, क्योंकि Thalassemia में क्या होता है, ब्लड की कमी होता है, आपका हेमोग्लोबिन घटते जाता है। तो अगर इस मेडिसिन को Thalassemia में भी यूज किया जाए तो एक बहुत अच्छा मेडिसिन हो सकता है। अब जनरली ये मेडिसिन का एक पार्ट हो गया कि इसमें कौन-कौन से केमिकल पाए जाते हैं। अगर हम इसके दूसरे पार्ट्स को देखें इस मेडिसिन का, तो आप liver disease, heart disease, cancer, आँखों के प्रॉब्लम, नर्व, ब्रेन, ये सब पर आपको बेनिफिट देगा ये मेडिसिन। बस शर्त यही है कि ये मेडिसिन मार्केट में जल्दी अवेलेबल हो और सब तक पहुँचे। मैंने एक कंपनी को ऑर्डर दिया हुआ है, वो कंपनी हमको देगी बना करके, एक ट्रायल में हमको दिया था, हमने दिए, हमने तो Thalassemia में नहीं दिया, इसलिए हम नहीं कह सकते हैं कि यह Thalassemia में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, लेकिन अगर Isoleucine पाया जाता है इसमें तो ये Thalassemia की सबसे बड़ी दवाई हो सकती है, क्योंकि Thalassemia में सबसे कारण होता है कि हेमोग्लोबिन का कम हो जाना। ठीक है, हेमोग्लोबिन जब कम हो जाता है तो अब इसमें हेमोग्लोबिन आपका बढ़ाएगा और यही वजह कि बाहर से जब बच्चों को Thalassemia में ब्लड दिया जाता है तो उसका जो स्प्लीन है, जो तीली है, वो बढ़ने लगता है, क्योंकि स्प्लीन का काम क्या है, जो गंदे ब्लड है उनको साफ़ करना ही होता है। तो वो ऐसे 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 बढ़ने लगता है, फिर बच्चे का एक समय के बाद डेथ हो जाता है। तो अब Thalassemia में भी दो तीन प्रकार के होते हैं, किसी को ब्लड नहीं लगता है, किसी को ब्लड लगता है। तो ये भी एक ब्लड कैंसर का ही रूप है Thalassemia. तो यहाँ पे हम इनको, इस मेडिसिन को देख सकते हैं कि हमने आपको कहा कि ये oxygen carrier है। अब अगर मान लीजिए किसी भी पार्ट्स में अगर oxygen carrier बनता है, अगर ऑक्सीजन हर एक पार्ट्स तक पहुँचता है, तो आप मान के चलिए आपका बॉडी में कोई भी चीज़ का ट्यूमर नहीं बनेगा, आपको कहीं पर कोई भी परेशानी नहीं होगा, है ना। क्योंकि ऑक्सीजन जब पहुंच रहा है हर सेल में तो सेल्स भी दुरुस्त होंगे, नए सेल मरेंगे, जो पुराने सेल हैं वो मरेंगे तो नए सेल बनेंगे, ये कंटिन्यू ये प्रोसेस होते रहेगा। इसलिए Fagonia creatica आने वाले दिनों में एक होम्योपैथी की बहुत बड़ी मेडिसिन बन सकती है। लीवर सबके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। तो ये था आपका Fagonia creatica. इसमें जो केमिकल पाई जाती है मैंने आज उस चीज़ पे चर्चा कर दी। दूसरे फिर हम अगर मेडिसिन मेरे पास आती है और मेडिसिन का अगर ट्रायल हम देखते हैं, अगर बहुत अच्छा रहा तो हम कोशिश करेंगे कि और भी एक वीडियो इसका हम आपको दें। Thank you, धन्यवाद।